नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से EXAMgyan Mantra में। तो आप सभी को पता चल गया होगा अभी तक लेखपाल का नोटिफिकेशन आउट कर दिया गया है। 8000 प्लस यहाँ पे पोस्टें आपके लिए निकाली गई हैं। बहुत ही ज़्यादा बड़ी वैकेंसी आई है आपकी 2022 की शुरुआत में। पिछले साल अप्रैल माह में यूपीएसआई की वैकेंसी थी, जो उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी वैकेंसी थी, उसके पेपर के बाद, ठीक है, बिल्कुल फ्री हो आप लेखपाल परीक्षा के लिए। तो दोस्तों नोटिफिकेशन के जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं, सबसे पहले उसको हम लोग कवर करने वाले हैं। पेट में जिन लोगों ने फॉर्म डाला था, कुछ गलतियां हो गई थी, तो क्या आप उसको संशोधन कर पाएंगे, ठीक है, क्योंकि कुछ लोगों ने ट्वेल्थ से फॉर्म भरा था पेट का, कुछ लोगों ने ग्रेजुएशन की अपनी डिटेल डाली थी। वैसे lekhpal exam देखो ट्वेल्थ पास अभ्यर्थियों के लिए है, फिर भी हम लोग जो डिटेल्स हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। परीक्षा में कितने अभ्यर्थी लगभग बुलाए जाएंगे, इस बात के बारे में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ देखो, मैंने पहले ही बोल दिया था आप लोगों से कि दो तीन दिन के अंदर लेखपाल का नोटिफिकेशन आने वाला है, ठीक है। तो मैंने जो कहा था लगभग दोस्तों एक दो दिन लेट हुआ है, लेकिन आपका नोटिफिकेशन आज निकाल दिया गया है। मैंने रीज़न भी बताया था, एएनएम का फॉर्म डाला जा रहा था, ठीक है, और UPSSSC ने अपने हाथ खड़े कर लिए थे कि भाई साहब सर्वर हमारा इतना दमदार नहीं है कि एक जगह एएनएम के फॉर्म डलें और एक जगह लेखपाल के डलें। सर्वर अभी आप UPSSSC की वेबसाइट खोल लो, वैसे ही क्रैश मिलेगा आपको। जो बच्चे हैं नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर रहे होंगे कुछ और, ठीक है, बार बार विजिट कर रहे होंगे UPSSSC की वेबसाइट को, तो उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। पचास प्लस नंबर जिनके हैं पेट में, उसके बारे में हम लोग कवर करेंगे डिटेल में कि क्या आपको तैयारी करनी है या फिर नहीं करनी है, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों देखो एक और चीज़ के बारे में हम लोग डिस्कस कर लें। दोस्तों लेखपाल परीक्षा में अब जो कैंडिडेट देखो बुलाए जाएंगे वो वैसे ही छठे अभ्यर्थी आएंगे, ठीक है। वन ऑफ द बेस्ट तो नहीं हम लोग कह सकते, लेकिन बेस्ट ही बच्चे बुलाए जाएंगे जिनने पेट एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर किया है, तो डेफिनेट सी बात है इंटेलिजेंट बच्चे ही होंगे, ठीक है। तो जो लोग लेखपाल परीक्षा में अपनी एक सीट को यहाँ पे पक्का करना चाहते हैं, साथ ही साथ आठ हज़ार जो वैकेंसी हैं उसमें अपनी जगह बनाना चाहते हैं, तो चक्षु पब्लिकेशन ने आपकी अच्छे से प्रिपरेशन के लिए और ग्राम समाज विकास स्पेशली के लिए एक अच्छी किताब निकाली है, ग्राम समाज विकास और ग्रामीण जानकारी की। प्रीवियस के आपको इसमें क्वेश्चन मिल जाएंगे, ग्यारह सौ से अधिक मोस्ट इंपॉर्टेंट ग्राम विकास के प्रश्न भी आपको इसमें मिल जाएंगे। प्रीवियस के दो पेपर आपको जो सॉल्व पेपर हैं वो भी इसमें मिल जाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन में मैं इसकी लिंक दे रहा हूँ, ठीक है। कुछ इस प्रकार से बहुत बेस्ट किताब कवर की गई है चक्षु पब्लिकेशन द्वारा, और लेखपाल का जो नया सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग सब कुछ आपको इसमें मिल जाएगा। मैं फिर से कह रहा हूँ, आठ हज़ार वैकेंसी देखने को आपको ज़्यादा लग रही होंगी, लेकिन जो भी एक सीट अपनी लेगा वो one of the best student होगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश में कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का क्या हाल है आपको पता है, सभी को एक जॉब की आवश्यकता है यहाँ पे, ठीक है। तो अगर आप बहुत अच्छे तरीके से अपने एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं, इस किताब को ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं इसकी लिंक दे रहा हूँ। कुछ इस प्रकार से बहुत शानदार तरीके से थ्योरी, एमसीक्यू, प्रीवियस पेपर के अकॉर्डिंग सब कुछ इसमें कवर किया गया है। साथ ही साथ दोस्तों प्रैक्टिस सेट भी आपको लगाने हैं अब, तो चक्षु का ही ये बहुत छोटे से प्राइस में प्रैक्टिस सेट आता है और एक कंप्लीट सिलेबस की गाइड है। सभी की लिंक देखो डिस्क्रिप्शन में है। मैं ये नहीं कहूँगा, ठीक है, कि सभी लोग बिल्कुल, ठीक है, बहुत अच्छे तरीके से आप प्रिपरेशन कर पाएंगे दोस्त, बहुत अच्छे तरीके से। मैंने इन किताब को डिटेल में देखा है, ठीक है, तभी मैं इतना कह रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आप चाहें तो वहाँ से इसको ले सकते हैं। आपके घर के आसपास जो भी बुक डिपो रहेगी आप वहाँ से भी इनको ले सकते हैं, ठीक है। चलिए अब डिस्कस करते हैं दोस्तों नोटिफिकेशन को। सबसे पहले यहाँ पे देख लो कि फॉर्म आपके कब से डलना प्रारंभ किए जाएंगे, तो सात जनवरी दो हज़ार बाईस से आपके यहाँ पे फॉर्म स्टार्ट किए जाएंगे। अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार बाईस तक, यानी लगभग बीस दिन आप अपने फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे। फॉर्म में कोई भी संशोधन करना है तो चार फरवरी दो हज़ार बाईस तक आप अपने फॉर्म में यहाँ पे संशोधन कर पाएंगे, ठीक है। आगे दोस्तों अगर हम लोग देखें, सिर्फ हम लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। अभ्यर्थियों को बुलाया किस प्रकार से जाएगा, यहाँ पे साफ साफ दिख रहा होगा। राजस्व लेखपाल मुख्य परीक्षा हेतु अभ्यर्थियों की शॉर्ट लिस्टिंग उनके पीईटी स्कोर के आधार पर ही की जाएगी। जिन अभ्यर्थियों ने पेट एग्जाम को नहीं दिया है, कोई भी संभावना नहीं है कि आप ये फॉर्म डाल पाओगे, क्योंकि फॉर्म आप खुले, खुलेगा ही नहीं, ठीक है। आगे उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पेट के स्कोर के आधार पर अभ्यर्थियों को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, ठीक है। किसको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, ना ही सभी अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा, ना ही ये यहाँ पे बिल्कुल साफ साफ कह रहे हैं कि हम लोग कितने परसेंटाइल या फिर नंबर वालों को बुलाएंगे, ठीक है। आगे देख लो, आगे दोस्तों साफ साफ यहाँ पे दिया गया है हम लोग किस बारे में बात कर रहे हैं, संशोधन के बारे में बात कर रहे हैं। तो इस भाग में दोस्तों लॉगिन करने के उपरांत अभ्यर्थी को पीईटी में दर्ज की गई अपनी व्यक्तिगत सूचनाएं, जैसे कि जो आपका नाम था, पिताजी का नाम था, ठीक है, माताजी का नाम था, उत्तर प्रदेश का मूल निवास था जो, ठीक है, जैसे आपकी कैटेगरी हो गई, ठीक है, क्षैतिज आरक्षण से संबंधित विवरण, जन्मतिथि, लिंग, वैवाहिक स्थिति, संपर्क हेतु जो मोबाइल नंबर था, आपकी ईमेल आईडी स्वतः प्रदर्शित होगी। पैट का आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे। देखो यहाँ पे दिया गया है कि दो तरह से आप यहाँ पर लॉगिन कर पाएंगे, एक है व्यक्तिगत विवरण के साथ और दूसरा है ओटीपी के साथ। व्यक्तिगत विवरण में आपका पीईटी का registration number, date of birth, आपका जेंडर और आपका निवास की आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं और आपकी जो कैटेगरी है जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, ठीक है, वो आप डालेंगे तब भी आपका लॉगिन हो जाएगा। उसके जस्ट बाद आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। या फिर आप अपना यहाँ पे पैट का रजिस्ट्रेशन नंबर और मोबाइल नंबर डालेंगे तो उस पर ओटीपी आएगा, उस आधार पे आप लॉगिन कर पाएंगे। जिन अभ्यर्थियों ने पीईटी एग्जाम नहीं दिया है वो लॉगिन नहीं कर पाएंगे, आगे उनका प्रोसेस ही नहीं होगा यहाँ पे। तो क्लियर है बिल्कुल। आगे देख लो, अन्य विवरण के बारे में दोस्तों हम लोग बात करें तो इस भाग में अभ्यर्थी को अधिमानी जो अर्हता है, जैसे कि हम लोग कोई और वैकेंसी मान लें, जैसे ए एन एम वाला था तो सेम इसी प्रकार से उनका खुलेगा। अब वो लोग अपनी डिटेल डाल देंगे कि हमने क्या किया, ग्रेजुएशन किससे की, ठीक है, ट्वेल्थ के बाद जो भी उनका था, जैसे ए जी टी ए का आएगा जल्दी तो उसका भी आपको बताया जाएगा। क्लियर। तो यहाँ पे आप अपनी डिटेल्स डाल पाएंगे जो अधिमानी अर्हता है, ठीक है, जो होती हैं आपकी। क्लियर। आगे दोस्तों देख लें तो पच्चीस रुपये आवेदन शुल्क यहाँ पे लगने वाला है, ठीक है। उसके बाद जिनको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा अभ्यर्थियों को, उनसे एक सौ पचहत्तर रुपये यहाँ पे फ़ीस फिर ली जाएगी, ठीक है। यानी ये पच्चीस रुपये सिर्फ आपकी एक नाम के लिए फ़ीस ली जा रही है। उसके बाद जो अभ्यर्थी शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे उनको ही यहाँ पे एक सौ पचहत्तर रुपये पे करने पड़ेंगे। हम लोग बात कर लें एज कितनी है इसमें, तो दोस्तों अठारह से चालीस वर्ष की आयु के अभ्यर्थी इसमें अप्लाई कर पाएंगे। आठ हज़ार पचासी, ठीक है, पोस्ट है इसमें। क्लियर। जनरल के लिए बत्तीस सौ इकहत्तर पोस्ट हैं, ओबीसी के लिए सोलह सौ नब्बे हैं, अनुसूचित जाति के लिए एक सौ बावन है, अन्य पिछड़ा वर्ग, ठीक है, ये ओबीसी है, इक्कीस सौ चौहत्तर ओबीसी के लिए है, अनुसूचित जाति के लिए सोलह सौ नब्बे हैं, ठीक है। ईडब्ल्यूएस के लिए सात सौ अंठानवे पोस्टें हैं। टोटल यहाँ पे आठ हज़ार पचासी आपके लिए पोस्टें रहने वाली हैं। आगे देख लो दोस्तों, तो ये पदों की सेकंड स्थिति है। बाकी ये कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुझे दिख नहीं रहा है यहाँ पे। सिलेबस आप सभी को पता होगा, पहले से निकाल दिया गया है। आपकी Hindi है, गणित है, जीके है और ग्राम विकास है। ग्राम विकास की हम लोग डेडिकेटेड क्लास कल से प्रारंभ करने वाले हैं। यूट्यूब पे आप सर्च कर लेना ग्राम समाज विकास क्लासेस। सबसे पहले EXAMgyan Mantra ने आज से डेढ़ साल पहले क्लासेस स्टार्ट की थी ग्राम विकास की, ठीक है। फिर लेखपाल का थोड़ा कार्यक्रम ढीला पड़ गया तो क्लासें वो हम लोगों ने पूरा सिलेबस कंप्लीट करा के फिर बंद कर दी थी, ठीक है। उसमें लगभग आपको पैंतीस वीडियो मिल जाएंगी। प्लेलिस्ट में अगर आप जाएंगे तो आपको क्लासेस मिल जाएंगी पूरी, ठीक है दोस्त। फिर से हम लोग क्लासेस स्टार्ट करेंगे, ऐसी बात नहीं है। आगे दोस्तों ये सिलेबस वगैरह है, फिर ये आपका जो आपकी सर्टिफिकेट वगैरह बनते हैं उसका दिया गया है। तो जो भी इंपॉर्टेंट बातें थी हम लोगों ने यहाँ पे कवर कर ली हैं। अब दोस्तों हम लोग बात करें पचास प्लस अभ्यर्थियों के हैं जिनके भी, क्या उनको अपनी स्टडी करनी चाहिए लेखपाल परीक्षा के लिए या फिर नहीं करनी चाहिए। तो दोस्त देखो मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं, लेखपाल का जो पेपर है उसमें तीन से चार लाख अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे, जहाँ तक मुझे ज्ञान है, जहाँ तक मुझे नॉलेज है, तीन से चार लाख मिनिमम अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे। जिन अभ्यर्थियों के यहाँ पे पचास पचपन नंबर बन रहे हैं, किसी भी कैटेगरी से हों आप, ठीक है, किसी भी कैटेगरी से हों आप, अपने लेखपाल परीक्षा की आठ हज़ार पचासी पोस्टों की तैयारी स्टार्ट कर देना। इतने नंबर में परसेंटाइल कितना बनेगा, पचहत्तर अस्सी के आसपास बनेगा।
ठीक है। तो अगर आपका इतना नंबर बन रहा है, आप अपनी तैयारी को ज़रूर करना, ठीक है। और मुझे जो लग रहा है दोस्तों, लगभग तीन से चार लाख अभ्यर्थी यहाँ पे बुलाए जाएंगे। क्लियर है? तो चलिए तैयारी स्टार्ट कर दें। किताबें जो लोग लेना चाहें, अब देखो सिलेबस कंफर्म है, पेपर कंफर्म है, वैकेंसी आ गई है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से किताबें ले सकते हैं आप। कल से डेडिकेटेड क्लासेस प्रारंभ हम लोग कर देंगे, तो आप उनको ज्वाइन करके धुआं धुआं हम लोग पूरा कर देंगे। प्लेलिस्ट में जाएंगे, आपको अभी भी क्लासेस मिल जाएंगी आज से डेढ़ साल पहले की, ठीक है। उनको भी आप देख के बहुत अच्छे से अपनी तैयारी कर सकते हैं, स्पेशली ग्राम समाज विकास और ग्रामीण जानकारी की। क्लियर? मिलते हैं फिर कल की अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। Have a great day.